Hello everybody, welcome back to my YouTube channel once again. I am Bipasa Bose. I just cleared NEET 2021. पिछले वीडियो में मैंने शेयर किया था कि ऑल इंडिया काउंसलिंग शुरू हो चुकी है एंड उसके फर्स्ट राउंड में मैंने अप्लाई किया था, बट मुझे फर्स्ट राउंड में सीट नहीं मिला। तो उसके सब्सिक्वेंट राउंड्स में मैं पार्टिसिपेट नहीं करने वाली हूँ, क्योंकि अगर मुझे कोई भी कॉलेज मिलेगा और वो मुझे अगर पसंद नहीं आता तो मुझे लेना पड़ेगा। और चूँकि मुझे पता है कि state quota के थ्रू मुझे अच्छा कॉलेज मिल सकता है West Bengal में, तो इसीलिए I was waiting for West Bengal counselling. और अब जा कर के आज है थर्ड फरवरी और सेकेंड फरवरी से ही West Bengal की काउंसलिंग शुरू हो चुकी थी। नोटिस एंड स्केड्यूल वगैरह, अ, फर्स्ट ऑफ फेब से ही अपलोड होने शुरू हो गए थे एंड, uh, थर्ड फेब है आज और आज मैंने एनरोल किया एंड फ़ी पेमेंट भी कर दी। बहुत दिनों से ये इंतज़ार कर रही थी कि मेरा जो ewscertificate है वो तैयार हो जाए, वो अभी तक तैयार नहीं हो पाया, जिसके कारण मैं अभी भी अपने विलेज पर ही हूँ और यहाँ से ही मैं अपनी काउंसलिंग वगैरह कर रही हूँ। सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह मैं अपने साथ ही लाई थी, क्योंकि पता नहीं कब काउंसलिंग शुरू हो जाएगा एंड उसके बाद फिर मुझे अपने अरुणाचल में वापस ना जाना पड़े। तो और चूँकि मेरा ewscertificate बनने के प्रोसेसिंग में था, तो I thought कि चलो वेट कर लेते हैं और, अ, कुछ दिनों बाद एनरोलमेंट शुरू करेंगे। बट आज थर्ड है एंड फिफ्थ तक आपको जैसे भी फ़ी पेमेंट करना ही होगा एंड सर्वर डाउन वगैरह होता रहता है, तो I couldn't wait for the last date और अभी तक ईडब्ल्यूएस बना नहीं है, तो मैंने अपने आप को अनरिजर्व कैटेगरी में ही डाल दिया है। अगर वेरिफिकेशन के समय में कुछ इधर उधर हो गया और वो बोले कि कैटेगरी चेंज के लिए तुमने तो अप्लाई किया है बट तुम एलिजिबल नहीं हो या तुम्हारे पास सर्टिफिकेट नहीं है और मैं काउंसलिंग से आउट हो जाऊंगी, तो मैं नहीं चाहती थी कि बस टेन परसेंट रिजर्वेशन के लिए मैं, अ, you know, ये एक साल बर्बाद करूँ, इसलिए मैंने अनरिजर्व कैटेगरी में भी मैं ही एनरोल कर दिया है। उसके बाद फ़ी पेमेंट भी मैंने कर दी है एंड, uh, डब्ल्यू बी काउंसलिंग के लिए हमें टू थाउजेंड पे करना पड़ा। उसके बाद हम चॉइस फिलिंग करेंगे। चॉइस फिलिंग थर्ड ऑफ फेब के चार बजे के बाद से शुरू होगी। तो मैंने कॉलेज का प्रेफरेंस लिस्ट तैयार कर रखा है और पेरेंट्स से पूछताछ करने के बाद फाइनली मैं चॉइस फिल करूँगी। अ, मैं थर्ड या फिर फोर्थ ऑफ फरवरी को चॉइस फिल करूँगी। उसके बाद फिफ्थ को या सिक्स्थ को जो जब फाइनल डेट होगा तब मैं लॉक कर दूँगी। उसके बाद सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट जो है वो आएगा एट्थ और नाइन्थ ऑफ फरवरी को आएगा।
उसके बाद अगर फर्स्ट राउंड में हमें सीट मिल जाता है तो उसके बाद हमारा एडमिशन टेंथ ऑफ फरवरी से शुरू होगा, लगभग फोर डेज़ तक वो चलेगा। तो अगर मुझे एडमिशन मिल भी जाता है तो टेंथ तक मुझे West Bengal में अभी रुकना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर मैं वापस अरुणाचल चली गई फिर मुझे टेंथ को फिर वापस से West Bengal आना पड़ेगा, तो वो एक टाइम वेस्ट होगा एंड बहुत हेक्टिक रह जाएगा। इसीलिए I thought कि uh, मेरे विलेज से सामने भी पड़ेगा, तो इसीलिए I am waiting. जब तक एट्थ या नाइन्थ फरवरी नहीं होगा तब तक हमें पता नहीं चलेगा कि क्या हुआ है नहीं हुआ है। चाहे रिजल्ट जो भी हो या जो भी हो, कोई अगर मुझे कॉलेज मिलता भी है या नहीं भी मिलता है तो I will let you all know. And thanks कि आप मेरे साथ जुड़े रहे इतने लंबे समय तक और आगे भी ऐसे ही प्यार बरसाते रहिएगा। I know that you guys have deliberately been waiting for my videos to come and मैं कोशिश कर रही हूँ बनाने की और अपलोड करने की। So I hope you guys got the message and thanks for watching. Take care, bye bye, see ya. Please subscribe कर देना एंड घंटा भी बजा देना ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे।